आज हमारे साथ हैं हितेश जी, जो अपनी hair patch की मंथली सर्विसिंग के लिए हमारे पास आए हुए हैं। आप देख सकते हैं ग्लू पूरी तरीके से मेल्ट हो चुका है, जो सी ट्वेंटी टू की हेल्प से क्लीन किया जाता है। बहुत बार क्या होता है, ओरिजिनल हेयर्स में पैच बुरी तरह फंस जाता है, जिसे हमें ट्रिमर से रिमूव करना पड़ता है और इस प्रोसेस में थोड़ा सा पेन होता है। Then जो रिमेनिंग ग्लू है सर पे, वो भी सी ट्वेंटी टू की हेल्प से क्लीन किया जाता है एंड अगेन एक न्यू साइज रिक्रिएट किया जाता है। उसके बाद साइड के हेयर्स की कटिंग होती है and head massage and head wash के बाद you are good to go for refixing the patch again. सबसे पहले स्कैल्प प्रोटेक्टर लगाया जाता है एंड then उसके बाद एडेसिव अप्लाई की जाती है। बहुत लोग पूछते हैं कि hair patch को यूज़ करने का कोई साइड इफेक्ट है, तो आप देख सकते हैं ये जो हमारे क्लाइंट है, हमारे पाँच साल पुराने क्लाइंट है, मैंने अपने चैनल पे पहले भी इनकी वीडियो डाल रखी है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ये hundred percent non surgical treatment है। बाकी ये फ्री स्टाइल हेयर होते हैं, आप इसमें किसी भी तरीके का लुक ले सकते हैं। हितेश जी पर ये लुक कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताएं। एंड गाइज अगर आपके नोन में किसी को भी hair loss की प्रॉब्लम है तो उनके साथ ये वीडियो शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.